Hello guys, welcome back और YouTube channel fantasy Doordarshan official. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे ऑस्ट्रेलियन वुमेन्स ओडीडी का जो मैच खेला जाएगा NSW वर्सेस वेस्ट डब्ल्यू के बीच, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के बीच काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाएगा। साउथर्न वेल्स वेकर्स के बीच ये मैच है। इसके बारे में आपको डेप्थ में एनालिसिस बताऊंगा। उससे पहले मैं बता दूं, अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में उसकी आपको लिंक मिल जाएगी और टीम्स भी फाइनल आपको वहीं देखने को मिलेगी, तो जल्दी से क्लिक करके ज्वाइन कर लो। बाकी बेस्ट एप्लीकेशन BALLEBAZZI है जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और मैं ज़्यादातर यहीं पर आपको खेलते हुए दिखता हूँ। BALLEBAZZI एक ऐसी एप्लीकेशन है जहाँ मिनिमम विड्रॉ मात्र दस रुपये, मैक्सिमम आप जितना चाहे उतना ले सकते हो। अगर आप दस लगाते हो तो दस का आपको डबल फायदा देखने को मिलेगा। लेस एंट्री फीस है, बहुत कम कटते हैं भाई, dream11 पे ज़्यादा कटते हैं। किसी भी प्लेटफॉर्म पर जाओ आपको मिनिमम विड्रॉ मात्र दो सौ रुपये बोलेगा, मैक्सिमम में आपको डेढ़ सौ देखेगा देखने को मिलेगा और बहुत कम है जिसमें सौ देखने को मिलेगा। बट इस प्लेटफॉर्म में मात्र दस रुपये है, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा, जिसकी वजह से मैं ज़्यादातर रिकमेंड कर रहा हूँ आप इस प्लेटफॉर्म पे खेलिए, क्योंकि जब तक ये प्रॉफिट दे रहा है तब तक आप उठाइए और मेगा कॉन्टेस्ट के लिए जिससे आपकी विनिंग्स भी ज़्यादा हो और ईजिली तरीके से आपकी अर्निंग भी ज़्यादा हो। जैसे इस वाले मैच में मेरा जो मेगा कॉन्टेस्ट रहने वाला है, एक तो मैं मिनी जीएल का कॉन्टेस्ट खेलता हूँ ज़्यादातर केस में, और बाकी ज़्यादातर केस में मैं हेड टू हेड के कॉन्टेस्ट खेलता हूँ। ज़्यादातर आपको मैं रिकमेंड करूँगा टू सेवेंटी एट नाइन का खेलना हेड टू हेड के कॉन्टेस्ट में, और एस थ्री एस का जब कॉन्टेस्ट खेलते हो तो एक फाइव थाउजेंड वाला कॉन्टेस्ट आता है, उसको आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। बेस्ट है, आपको डेफिनेटली प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अगर आप पूरे दिन हमारे साथ खेलते हो तो at the end of the day आपको गारंटी है प्रॉफिट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, क्लिक करके आपको ज्वाइन कर लेना भाई। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, आप देख सकते हो फाइनल टीम्स वगैरह और जो कुछ भी अपडेट्स वगैरह होती है हमारी सभी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ देखने को मिल जाती है। अभी BALLEBAZZI एप्लीकेशन की तरफ से B M W G thirty R R का बाइक भी है भाई गिव वे में, बिल्कुल आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। मतलब आप जितने भी पैसा लगा कर खेलोगे उससे आपकी विनिंग्स होगी, प्लस आपके लेवल अप होंगे। जितने लेवल आपके अप होंगे, मतलब वन मंथ में अगर आप ट्वेंटी फाइव लेवल तक पहुंच जाते हो तो वहां तक पहुंचने तक आपको इतने सारे ऑफर्स, इतने सारे गिफ्ट आपको दे दिए जाते हैं BALLEBAZZI की तरफ से कि आप इस एप्लीकेशन को छोड़ ही नहीं सकते भाई, बिना खेले जा ही नहीं सकते। अगर आपका लॉस भी होता है, मान लो खेल खेल के dream11 में कईयों का लॉस हो गया, बोलते भाई मुझे एक लाख का लॉस हो गया, मेरा दो लाख का लॉस हो गया, डेफिनेटली मैं पैसा लगाते जा रहा हूँ बट मेरा लॉस होते जा रहा है, तो उन सभी के लिए रिकमेंडेड रहता है। मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छी टीम आपको BALLEBAZZI पर देखने को मिलेगी। ईजिली तरीके से आप टीम भी क्रिएट कर सकते हो और जो कॉन्टेस्ट मैंने बताया है उस कॉन्टेस्ट में आप लगाकर खेल सकते हो, बिल्कुल आपको अच्छी प्रॉफिट वहाँ देखने को मिलेगी। चलिए बात करते हैं अब मैच के बारे में। जो पिच फेवर में रहने वाला है, पिच आपको पता ही है फेवर में किसके है, बॉलिंग के फेवर में है। और पूरा आज मैच एनालिसिस अपन BALLEBAZZI एप्लीकेशन के बेस पर करेंगे, जहां पर आपको मैं सिखाऊंगा कि टीम कैसे क्रिएट किया जाता है। डेफिनेटली अच्छे प्लेयर्स को टीम में रखते हुए आप एक अच्छी टीम कैसे क्रिएट कर सकते हो। विकेट कीपर सेक्शन से आपको लास्ट वाले प्लेयर मिल जाएंगे, फर्स्ट नंबर पर आपको मिल जाएंगी भाई टी विल्सन, NSW की तरफ से, नॉर्थन साउथर्न की तरफ से आपको खेलते हुए दिख जाएगी। एवरेज प्लेयर का रिकॉर्ड है इसका, बहुत ही अच्छी प्लेयर है और अच्छा पॉइंट आपको देते हुए दिख जाएगी। दो तीन मैचेस का रिकॉर्ड अगर बताऊं इसके, तो दो मैचेस का रिकॉर्ड तो आपके सामने है। एक मैच में अच्छा, बहुत अच्छा चलते हुए दिखी थी और दो मैचेस में फ्लॉप गई है।
डेफिनेटली लोग इनको ड्रॉप करते हुए चल रहे हैं, बट पता नहीं क्यों ड्रॉप कर रहे हैं, मुझे नहीं पता। आप इनको ट्राई कर सकते हो एज अ नॉर्मल पिक के लिए, कोई खास पिक तो नहीं है but as a important pick है, बिल्कुल इनको आप ड्रॉप भी नहीं कर सकते, एकदम छोड़ भी नहीं सकते, ठीक है। नेक्स्ट आपको एलेक्स हेली मिल जाते हैं, पर इसका परफॉर्मेंस ऑफ फॉर्म जो है वो बैट दिखा रहा है यहाँ, बट आप यहाँ देख सकते हो रिकॉर्ड के तौर पर कितना शानदार तरीके से पॉइंट देते हुए आपको दिख रही है। तो एलेक्स हेली को आप ड्रॉप नहीं कर सकते, ये हेली आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी और वाइस कैप्टन की बेस्ट ऑप्शन भी रहेगी, अगर आप ट्राई करना चाहो तो बिल्कुल बेस्ट है। नेक्स्ट आपको बी मनी दिख जाती है, बूथ मनी, जो कि विकेट कीपर सेक्शन से जानी जाती है, काफ़ी शानदार प्लेयर है, इसके साथ आप बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकते। अब देखो परफॉर्मेंस भी दोनों का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, फॉर्म भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो बिल्कुल आप ड्रॉप नहीं कर सकते। एलेक्स हेली भी आपको टॉप में बैटिंग कराते हुए दिख जाती है, कभी कभार मिडल में भेज दिया जाता है, बट ऑन एन एवरेज आपको ज़्यादातर केस में मिडल में ही कराते हुए दिखेगी। भूतमनी की अगर बात करता हूँ तो नॉर्मल प्लेयर है, डेफिनेटली आपको थर्ड डाउन पे बैटिंग कराते हुए दिख जाएगी, काफ़ी शानदार पिक है, इनके साथ रिस्क आपको नहीं लेना है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्लेयर है। बाकी जो भी लाइनअप अनाउंस होगा उसके अकॉर्डिंग अपन सभी प्लेयर्स को सिलेक्ट करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आपके लिए मिनी जीएल और ग्रैंड लीग के लिए रहने वाले हैं एम डेराक, आप इसके साथ जा सकते हो, बिल्कुल शानदार प्लेयर है, वेस्ट के तरफ से आपको दिख जाएगी, बिल्कुल अच्छी खासी परफॉर्मेंस देते हुए नजर आएगी आपको इस वाले मैच में। नेक्स्ट यहाँ हमारे बैटिंग सेक्शन पे आ जाते हैं, जहाँ पर आपको कुछ और इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मिल जाएंगे, जैसे कि पीच लिचफील्ड मिल जाती है, अपने टीम की तरफ से नीचे बैटिंग कराते हुए दिखती है, कभी कभार टॉप में भी भेज दिया जाता है, बट होता क्या है जिस दिन ये टॉप में कराती है उस दिन इस तरह को इसका कोई खास पॉइंट बन नहीं पाता है। इस जैसा कि रिकॉर्ड आप देख सकते हो, रिकॉर्ड आपके सामने है, एवरेज फॉर्म है इसका, कोई खास तो नहीं है, तेईस का एवरेज आपको हर मैच देखने को मिल जाएगा, एक ही मैच में काफ़ी अच्छा चलते हुए नजर आई है। बाकी अभी फिलहाल जो जो मैचेस खेले हैं उसके अकॉर्डिंग ये फॉर्म बता रहा है, मतलब अभी लास्ट टू मैचेस के फॉर्म बता रहे हैं, टी विल्सन के भी और एलेक्स हीली के भी और यहाँ बूथ मनी के भी, टू रिसेंट फॉर्म है उसके बेसिस पर आपको एवरेज और पुअर और बैड बता रहा है, तो ये आपको ध्यान में रखते हुए चलना है। लास्ट वाला मैच स्मिथ भी खेलते हुए दिखी थी, रिसेंट जो परफॉर्मेंस था बहुत ही ज़्यादा अच्छा था और लास्ट के दो मैचेस में परफॉर्मेंस आप देख सकते हो। एल स्मिथ को आप ट्राई करना चाहते हो या नहीं करना चाहते ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अच्छी प्लेयर है, अपने टीम की तरफ से मिडल में आपको बैटिंग कराते हुए नजर आएगी, बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप इनके साथ भी रिस्क नहीं लेना चाहोगे और नहीं ले सकते बिल्कुल भी। नेक्स्ट आपको सी पारो मिल जाते हैं, पी पारो मिल जाते हैं, सी पी पारो जो कि काफ़ी शानदार प्लेयर है, एवरेज पॉइंट भी इनका 52 का जाता है और प्लेयर फॉर्म भी गुड है, स्ट्राइक रेट भी 57 के आसपास है, पोजीशन भी आपको टॉप में देखने को मिलेगा, मिडिल में भी आ जाते हैं तो भी उतना बेकार पॉइंट नहीं देते भाई जितना अदर प्लेयर आपको देंगे। बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनके साथ रिस्क नहीं लेना है आपको, इनको ट्राई करते हुए चलना है। नेक्स्ट ऑप्शन आपको और मिल जाते हैं, जैसा कि लास्ट वाले मैच खेलते हुए दिखे थे आपको लेवर्ड, स्टार्टअप अच्छा था इनका, एंडिंग थोड़ा सा बेकार गया, लोग इनको ड्रॉप करते हुए चल रहे हैं, आप मिनी जीएल वगैरह में ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट मैं जाना चाहूँगा क्रेमिकल के साथ, आप इनके साथ ना जाकर किसी और के साथ भी जा सकते हो, अगर आपको लगता है कोई और इनसे बेस्ट प्लेयर आपको मिल जाएगा तो आप उनके साथ चले जाइएगा, ठीक है। बाकी अभी बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन से, क्योंकि अपनी सभी प्लेयर्स को अपने को सेलेक्ट करते हुए चलना है, उसके लास्ट फाइव मैच का एनालिसिस भी आपको करते हुए चला रहा हूँ और प्लेयर का परफॉर्मेंस भी आपको बताते हुए चल रहा हूँ, ठीक है। ये आपको बॉलिंग कराते हुए नजर आएगी एलिसा गार्डन, काफ़ी शानदार प्लेयर है, बहुत इंटरनेशनल मैचेस में अगर आप वुमेंस के जो भी मैचेस खेले होंगे उसमें आपको देखने को मिली होंगी कि एलिसा गार्डनर इतनी शानदार है, विकेट लेने में काफ़ी शानदार प्लेयर है, वाइस कैप्टन आप इनको ऑप्शन दे सकते हो, बिल्कुल ईजिली तरीके से आपको पॉइंट वगैरह ले जाते हुए नजर आएगी। नेक्स्ट आपको ई बर्न्स मिल जाती है, इंटरनेशनल मैचेस खेलने में एक्सपर्ट प्लेयर है, ई बर्न्स को भी आप हल्के में नहीं ले सकते, बिल्कुल डेफिनेटली आपको पॉइंट देते हुए नजर आएगी। एस जॉनसन आपको दिख जाते हैं नेक्स्ट, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, काफ़ी शानदार तरीके से परफॉर्मेंस देते हुए दिख रही है। लास्ट सीजन भी बॉलिंग इनको प्रॉपर चार ओवर मिलता था, इस सीजन भी इनको बॉलिंग प्रॉपर चार ओवर ही मिलेगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनके साथ भी आपको रिस्क नहीं लेना है। टाइप है बॉलर और प्लेयर का फॉर्म बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट आपको एडगर मिल जाते हैं, बट अगर अपन इधर से किसी एक को ड्रॉप करें तभी अपने पास एडगर आ सकती है, और वो डिपेंड करता है लास्ट पे अपन डिसीजन लेंगे किसके साथ अपने को रिस्क लेना है और किसके साथ नहीं। अभी फिलहाल मैं एलेक्स एली के साथ ले लेता हूँ, लास्ट में आपको बताऊँगा कल के मतलब लाइनअप अकॉर्डिंग, लाइनअप अनाउंस होने के अकॉर्डिंग बताऊँगा कि किस प्लेयर के साथ आपको रिस्क लेना है और किसके साथ आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकते हो, ठीक है। उसी के अकॉर्डिंग है। अभी ये जो टीम बना रहा हूँ ये आपको समझाने के लिए बना रहा हूँ कि कौन से प्लेयर अच्छे हैं, किसका रिकॉर्डिंग अच्छा है, रिकॉर्ड अच्छा है, लास्ट फाइव मैचेस के परफॉर्मेंस किसके ज़्यादा अच्छे हैं आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट आपको दिख जाते हैं लास्ट वाले मैच प्ले किए हुए एक और प्लेयर है एम ब्राउन मिल जाते हैं, ठीक है। इनका परफॉर्मेंस स्टार्टअप बहुत ही ज़्यादा अच्छा गया था, अभी दो मैचेस से फ्लॉप गया है, इसलिए इसका फॉर्म भी बैड बता रहा है, लोग इनको सेलेक्ट भी कम करेंगे, बट ऑन एन एवरेज अगर मैं बताऊँ तो आप इनको सेलेक्ट करते हुए चलेगा कि टी ट्वेंटी मैच में कब कौन सा प्लेयर का बैटिंग ऑर्डर चेंज हो जाए और बॉलिंग ऑर्डर चेंज हो जाए और किसका क्या परफॉर्मेंस बन जाए, कुछ फिक्स नहीं रहता। इसलिए मिनी जीएल में भी ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में डिफरेंशियल का काम करेंगे, वरना आप किसी और के साथ भी जा सकते हो। एस एस हॉस्किन आपको मिल जाता है नेक्स्ट प्लेयर, इनको भी ट्राई कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपको मिल जाती है भाई एल माइल्स, आप इनके साथ भी जा सकते हो, इंपॉर्टेंट प्लेयर है, चौबीस बयासी का पॉइंट देते हुए देखिए, मतलब माइनस है तो कुछ ही अच्छा है यार, आप किसी और के साथ भी जा सकते हो। नेक्स्ट आपको एक इन मिल जाती है, एक इन को मैं बिल्कुल ड्रॉप नहीं करना चाहता क्योंकि यही मेरी एज अ कप्तान रहने वाली है, आप समझ लो टीम की कप्तान आपको एक किंग ही देखने को मिलेगी। आप वाइस कैप्टनशिप भी आप इनको दे सकते हो, ठीक है। कुछ प्लेयर्स को मैंने बताए हैं, अगर आपने गौर किया होगा तो आपको समझ में आया होगा, काफ़ी शानदार प्लेयर है, उनको मैंने ड्रॉप कर दिया इस वाले मैच में। तो अगर आप लेना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरी फाइनल टीम आएगी, एक बार उससे मैच कर लीजिएगा, तभी आप फाइनल टीम क्रिएट कीजिएगा, ठीक है, जिससे आपकी इन अर्निंग्स भी एकदम समतल हो जाए, मतलब समझ में आ जाए आपको, और आपकी विनिंग्स भी आपको समझ में आ जाए, जिससे आप ईजिली तरीके से विनिंग्स कर पाओगे। मेरा वाइस कैप्टन फिक्स रहने वाला है, कैप्टनशिप मैं चेंज करना चाहूँगा, एक किंग के साथ जाना चाहूँगा, काफ़ी शानदार प्लेयर है, वेस्ट की तरफ से आपको खेलते हुए नजर आएगी, बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्लेयर है, और इनका बैटिंग ऑर्डर भी ऑन एन एवरेज अच्छा ही रहता है। नीदर से ऑलराउंडर सेक्शन से जो मैंने प्लेयर्स को सेलेक्ट किया, इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे आता है, किसी किसी का ऊपर आता है, जैसे कि गार्डनर आपको दिख जाएगी फोर्थ नंबर पे, ई बंस आपको दिख जाती है भाई थर्ड डाउन पे बैटिंग कराते हुए, एस जॉनसन आपको मिल जाते हैं फिफ्थ नंबर पर। एजर की अगर बात करता हूँ तो इनका भी बैटिंग ऑर्डर नीचे आता है, छठवें सातवें नंबर पर आपको दिखती है। होसाकिन आपको टॉप ऑर्डर की प्लेयर है, थर्ड डाउन फोर्थ डाउन पे बैटिंग कराते हुए दिख जाएगी। नेक्स्ट आपको एल माइल्स मिल जाती है, बैटिंग तो नहीं मिलता, बॉलिंग जरूर मिलता है।
एक किंग का करीब छठवें सातवें नंबर पे बैटिंग कराने का मौका आ ही जाता है। बाकी डिपेंड करता है उनके ऊपर, उनके कैप्टन के ऊपर कि वो इनको कितने टाइम बैटिंग कराने के लिए भेजते हैं। अभी जो मेरी फाइनल टीम है, अगर आपने ध्यान से देखी होगी तो आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होगी। कर लेता हूँ इस टीम को सेव और मिलता है हमारा नेक्स्ट वीडियो में नया एनालिसिस के साथ। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा। और आज के इस मैच में दो ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, एक टू सेवन एट नाइन वाला और एक वन एट डबल नाइन वाला। काफ़ी शानदार ऐप है और बहुत ही ईजिली तरीके से लेस कॉम्पिटिशन आपको देखने को मिलेगा। मिलता है हमारा नेक्स्ट वीडियो में।